और यहाँ पे आपको ए आई रिकग्निशन एक ऑप्शन मिल रहा है, जिस पे क्लिक करते ही क्या होता है दिखाता हूँ मैं आपको। बैकग्राउंड इरेज हो जाता है गाइज, यस बैकग्राउंड इरेज, क्या बात है, interesting. And here it is options, avatar यहाँ पे आप चेंज भी कर सकते हैं। लुक एट there, यहाँ पे एक छोटा सा ऑप्शन दिया है। फाइनली मुझे जिस सॉफ्टवेयर की तलाश थी वो सॉफ्टवेयर मिल गया है। बेसिकली मैं एक Video Recorder यानी कि screen recorder ढूंढ रहा था, ऐसा screen recorder जब मैं आप लोगों को पढ़ाऊं, मतलब मेरी स्क्रीन आपके साथ शेयर करूं, तो यहाँ पे राइट साइड या लेफ्ट साइड कहीं पे भी कॉर्नर पे मेरा एक फेस दिखाई दे, जैसे कि यहाँ पे वीडियो में आपको दिखाई दे रहा है। या फिर मैं जो स्क्रीन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ उस स्क्रीन में कुछ चीजें मैं एरो के साथ, सर्कल के साथ, रेक्टेंगल के साथ हाईलाइट कर पाऊँ। तो ऐसे एक Video Recorder software की मुझे जरूरत थी जो ये सब कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, तो आज के वीडियो में इसी Video Recorder की बात होने वाली है। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो, टीचर हो, वर्किंग प्रोफेशनल हो, बेसिकली स्टूडेंट हो तो आपको आपके लेक्चर्स रिकॉर्ड करने के लिए उसकी ज़रूरत पड़ सकती है। टीचर हो तो भाई आपको किसी को पढ़ाते समय सारी चीज़ें हाईलाइट करने के लिए सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ सकती है। और अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो तो आपकी रेगुलर जो मीटिंग्स होती है उन्हें आप रिकॉर्ड करके रख सकते हैं, ताकि आप जब मीटिंग्स में से कुछ पॉइंट भूल गए तो उस रिकॉर्डिंग से दोबारा देख सको। तो बेसिकली ऐसा एक सॉफ्टवेयर आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि है Wondershare की तरफ से democreator, जिसमें ये सारी चीज़ें होती है। प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा कि भाई ये कितना यूजफुल है हम सबके लिए। जी हाँ, सबके लिए। तो अगर आप इंटरेस्ट तो वीडियो एंड तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में कहा कि भैया हमें एक बेस्ट screen recorder software की तलाश है, तो उसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, Wondershare democreator. जी हाँ, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा जहां पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। डाउनलोड कीजिए, नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉलेशन स्टेप्स बहुत ही सिंपल है। जैसे इंस्टॉलेशन कंप्लीट होगा आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा जहां पे basically let's create something awesome today. यहाँ पे न्यू रिकॉर्डिंग ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वीडियो एडिटर, मतलब ये screen recording तो करता है ही है, साथ में यहाँ पे ये वीडियो एडिट भी करता है। फिलहाल screen recording के अंदर अगर आप देखेंगे न्यू रिकॉर्डिंग ऑप्शन यहाँ पे दिया है। उसके अलावा यहाँ पे नीचे Virtual Avatar रिकॉर्डिंग वो ऑप्शन मिल रहा है। नीचे अगर आप देखोगे Virtual Avatar, उसके बाद Video Presenter ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ पे Game Recorder भी है और इंटरेस्टिंग ऑप्शन Schedule Recording भी है। मैंने बहुत सारे रिकॉर्डर अलग अलग यूज़ किए, लेकिन ये Schedule Recording ऑप्शन आज तक मुझे मिला नहीं था। लेकिन इस एप्लीकेशन के अंदर ये Schedule Recording ऑप्शन भी है, मतलब आपको एक पर्टिकुलर टाइमिंग रिकॉर्डिंग स्केड्यूल करके रखना है तो वो भी कर सकते हैं। अब सारे ऑप्शन स्टेप बाय स्टेप सीख लेते हैं कि भाई ये Virtual Avatar रिकॉर्डिंग क्या होता है, Video Presenter क्या होता है, Game Recorder क्या होता है, Schedule Recording, न्यू रिकॉर्डिंग्स क्या होते हैं। तो फिलहाल न्यू रिकॉर्डिंग पे क्लिक कीजिए। जैसे आप न्यू रिकॉर्डिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैमरा भी डिटेक्ट कर लेता है automatically. Look at here guys, इस कैमरे की साइज आप जितना चाहिए उतना बड़ा कर सकते हैं। ऐसा यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है, जहाँ पे भी आप रखना चाहते हो। छोटा करके रखना है तो छोटा करके आप रख सकते हैं। यहाँ पे इस कॉर्नर में जनरली आप यहाँ पे रखना चाहते हो तो यहाँ पे बॉटम में रखना चाहते हो तो बॉटम में, जहाँ पे भी रखना चाहते हो आप रख सकते हो। उसके अलावा जब आप इसे ऐसा करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे सर्कल में रखना चाहते हो तो ये ऑप्शंस भी देता है यहाँ पे।
लुक एट दैट, यहाँ पे ही ऑप्शन मिल रहा है आपको, इसके ऊपर ही सर्कल, यहाँ पे रेक्टेंगल, सर्कल, और यहाँ पे आपको ए आई रिकग्निशन एक ऑप्शन मिल रहा है, जिस पे क्लिक करते ही क्या होता है दिखाता हूँ मैं आपको। बैकग्राउंड इरेज हो जाता है गाइज, यस बैकग्राउंड इरेज, क्या बात है, इंटरेस्टिंग। इसका ए आई टूल है जो बैकग्राउंड इरेज कर लेता है और आप इसे बॉटम में ऐसा फिक्स कर सकते हैं, राइट। समझ में आपको लेक्चरर्स, आपने जो ऑनलाइन लेक्चर्स देखे रहेंगे अलग अलग, वो लेक्चर्स लेते समय बैकग्राउंड कैसे इरेज करते हैं, तो ये ऑप्शन होता है बेसिकली। और यहाँ पे मिरर एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, मिरर, आप अपने वीडियो को मिरर भी कर सकते हैं। तो आपको जो भी ऑप्शन यहाँ पे रखना है वो आप रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सर्कल रख दिया। आप इसकी साइज़ बड़ा करना चाहते हो तो यहाँ से साइज़ बड़ा कर सकते हैं। आप इसे क्लोज करना चाहते हैं यहाँ से क्लोज होता है, या फिर आप बंद करना चाहते हैं, यूएसबी वीडियो नहीं रखना चाहते, you can close it from here, right. एक ऑप्शन है यहाँ पे from you can close the USB video, नहीं चाहते आप वीडियो नहीं चाहते, बस screen recording चाहते हो तो आप इसे यहाँ से ऑफ कर सकते हो। अगेन आप बोल रहे हो उसका रिकॉर्डिंग होना चाहिए, तो आप यहाँ पे माइक्रोफोन ये दिखाई दे रहा है, मैं बात कर रहा हूँ तो इसका वेव भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे, और इसे ऑन रखिए। आपको लगता है यार मैं तो बोल नहीं रहा हूँ क्योंकि मुझे तो बस सामने वाले की आवाज़ रिकॉर्ड करनी, कोई लेक्चर चालू है, जैसे कि एंथनी जी को खाली लेक्चर रिकॉर्ड करना है, तो एंथनी जी बस इस माइक को ऑफ कर देंगे और ऑडियो वाला ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, ऑडियो वाला ऑप्शन, राइट। तो ऑडियो वाला ऑप्शन यहाँ पे ऑन रखेंगे, माइक्रोफोन को नहीं। और यहाँ पे ड्रॉप डाउन भी आता है कि भाई कौन से माइक्रोफोन से ऑडियो लेना है, कौन से बेसिकली साउंड कनेक्टर साउंड लेना है। तो आपने अगर यहाँ पे कनेक्ट करके रखे एक आ, अलग दो तीन मॉनिटर, तो उसके दो तीन मॉनिटर या दो तीन अलग कनेक्शन है, जैसे ये मेरे माइक का अलग सा आउटपुट आता है ऑडियो का, तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं वैसे। तो ऑडियो बेसिकली उनके लिए है जिनको लेक्चर्स रिकॉर्ड करना है, मतलब जो चल रहा है वो लेक्चर्स उनका ऑडियो आना चाहिए, तो ऑडियो यहाँ पे ऑन रख सकते हैं और ये वाला म्यूट रख दीजिए, राइट। लेकिन मुझे माइक भी चाहिए प्लस ऑडियो भी चाहिए, मैं मीटिंग कंडक्ट कर रहा हूँ, सामने वाला को ऑडियो भी आना चाहिए और मेरा भी ऑडियो आना चाहिए, तो मैं ये दोनों ऑप्शंस ऑन रखूँगा। वीडियो भी रखना है मुझे तो वीडियो भी रखूँगा। और साथ में यहाँ पे आ जाएंगे, वो बोल रहा है कि भाई स्क्रीन की साइज़ क्या रखनी है, full screen, yes full screen लेना है, जहाँ पे मैं एच डी वाला लेना चाहता हूँ तो एच डी यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे आप नॉर्मल लेना चाहते हो नॉर्मल, तो मैं एच डी ले लेता हूँ, यहाँ पे एच डी वाला ऑप्शन हमें दिया गया है। So I have selected that one, right. And here it is one more options, actually two more options. एक तो आपको बोल रहा गया है यहाँ पे कि भाई एक्सपोर्ट एक्सप्रेस, मतलब यहाँ पे वीडियो जो होगा डायरेक्टली एक्सपोर्ट हो जाएगा, एडिटिंग प्रोसेस के लिए नहीं जाएगा, राइट। तो अगर आप इसे चेक रखते हो, अगर आप इसे चेक रखते हो तो एडिटिंग प्रोसेस के लिए जाएगा। तो फिलहाल हमें एडिटिंग प्रोसेस की जरूरत नहीं है, एडिटिंग का हम अलग सा लेसन सीखने वाले, that I told you about it. So यहाँ पे एक्सपोर्ट एक्सप्रेस पे मैं क्लिक करता हूँ। So let's get ready now, export express and recording button पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे मैं रिकॉर्डिंग करूंगा यहाँ पे काउंटडाउन चालू होगा, थ्री टू वन गो। आपको रिकॉर्डिंग स्टॉप करना है तो एफ टेन वगैरह प्रेस करके आप स्टॉप कर सकते हो, उन्होंने बताया। और साथ में आपके सामने, मतलब यहाँ पे ऊपर अगर आप देखोगे ध्यान से तो एक टूल बार आया है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल टूल बार है।
फॉर ट्यूटर, जो ट्यूटर है या फिर ऐसे लोग हैं जिनको मीटिंग लेते समय कुछ पॉइंट्स हाईलाइट बताने हैं तो वो आप बता सकते हैं प्रेजेंटर के अंदर, राइट। कैसे मैं आपको बताता हूँ। सपोज एग्जांपल ले लो, let me start something over here. मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, सपोज एक वेबसाइट मैंने ओपन करके रखी, यू नो दैट यहाँ पे स्किल कोच डॉट इन मेरी वेबसाइट है, ये मैंने विजिट करके रखी है ऑलरेडी ब्राउजर के अंदर, and I wanted to highlight some points here. तो यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट यहाँ पे दिया है पेन, उसके बाद यहाँ पे हाईलाइटर, ढेर सारे ऑप्शन है, मैं एक एक करके दिखाता हूँ। मैं पेन पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कलर सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है, साइज सेलेक्ट करने के लिए भी ऑप्शन आ रहा है। Look at that, three pixels size लेना है तो थ्री पिक्सल्स ले लो, बड़ा करना है तो बड़ा कर लो, यहाँ पे जाकर टेन पिक्सल्स वगैरह भी है, तो मैं थ्री पिक्सल्स लेता हूँ, कलर मैंने रेड रखा है, and you can literally draw like this, right. इस तरह से मैं इसे हाईलाइट करता हूँ। यहाँ पे क्लीन बटन दिया है छोटा सा, ये देखिए क्लीन, इसे क्लिक करते क्लीन होगा, या फिर यहाँ पे एक अंडू बटन दिया है, यहाँ पे आप पीछे भी सकते जा सकते, रीडू कर सकते, अंडू कर सकते, या फिर क्लीन बटन पे क्लिक करके वहाँ पे क्लीन कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हाईलाइटर है, इससे सपोज मैं येलो कलर लेता हूँ एंड ये वाला ऑप्शन लेता हूँ और मुझे कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी, जैसे मुझे यहाँ पे सिक्सटीन ईयर्स एक्सपीरियंस वाला चीज़ है, ये वाला चीज़ हाईलाइट करना है। लुक एट हियर, यहाँ पे ये हाईलाइट हो रहा है, ओके। या फिर कोई और दूसरा मेनू हाईलाइट करना है, जैसे सिंगल कोर्सेज वाला मेनू हाईलाइट करना है, मास्टर क्लास वाला मेनू हाईलाइट करना है, राइट right? इस तरह से आप इसे हाईलाइट कर सकते हैं। Not just that guys, there is another option that is text. यहाँ पे आप टेक्स्ट भी टाइप कर सकते हैं। मुझे चाहिए ट्वेंटी फोर पॉइंट वाला टेक्स्ट और मैं ब्लैक कलर में यहाँ पे एक टेक्स्ट लिखना चाहता हूँ। मैंने क्लिक किया और मैं ऐड करना चाहता हूँ वेलकम, कुछ ऐड करना चाहता हूँ इस तरह से वेलकम, कुछ भी ऐड कर सकते हैं, whatever you want you can add it over here guys. Look at there, look at there, right. इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करना है और टेक्स्ट ऐड करना है तो और भी टेक्स्ट बॉक्स आ जाएंगे। And you don't want it all these things, तो यहाँ पे क्लीन बटन दिया है, क्लीन ड्राइंग, तो सारी चीज़ें जो अभी हमने की है वो सारी क्लीन हो जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे देखिए सर्कल ऑप्शन दिया है, सर्कल में जाइए, सर्कल की साइज तीन पिक्सल, रेड कलर रखो, चलो ठीक है। मैं इसे होम को हाईलाइट करना चाहता हूँ, चलो इसको मैंने सर्कल से किया, मैं रेक्टेंगल से करना चाहता हूँ। रेक्टेंगल में जाकर मैं इसे रेक्टेंगल, ये देखिए ग्रीन कलर इसका लिया है, कॉम्बो कोर्सेस, मैं इसे एरो से हाईलाइट करना चाहता हूँ, एरो की साइज मैंने ये रखी और कलर मैंने रखा है ग्रीन ही रख देते, चलो ठीक है। एरो से क्या हाईलाइट करना है, सपोज एरो से मुझे ये वाला ऑप्शन हाईलाइट करना है, लुक एट द, ओके, मेरा नाम ही हाईलाइट कर दिया मैंने। यहाँ पे इस तरह से आप एरो दे सकते हैं guys, look over there right now, right. उसके अलावा यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है लाइन, आप यहाँ पे लाइन भी मार सकते हैं, आई मीन टू से लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। सो आप ये डाउनलोड ऐप के नीचे लाइन देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। ये येलो वाला लाइन है, कुछ और कलर चाहिए तो वहाँ पे ले सकते हैं। और आपने जो जो यहाँ पे वर्कआउट किया है यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं वो सारे पॉइंट्स आपने जो है ना क्लिक किए। उसके अलावा यहाँ पे इरेजर है, इरेजर बटन पे अगर आप क्लिक कर लेते हो, इरेजर ये वाला इरेजर बटन पे क्लिक करते आप जो चाहिए वो पॉइंट इरेज कर सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ ये इरेज करना, मैं चाहता हूँ ये वाला तो नहीं, ये वाला इरेज करना, क्योंकि ये लाइन हमारी नहीं है, ये पहले मास्टर क्लास टैब पे क्लिक किया इसलिए, राइट।
ओके, इस तरह से मैं इरेज कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे कुछ क्लिक करना चाहता हूँ तो मुझे यहाँ वाले ऑप्शंस पे जाना पड़ेगा, कर्सर पे, मतलब यहाँ पे होम पे मैं क्लिक कर सकता हूँ। अगर इनमें से कोई ऑप्शंस यहाँ पे एक्टिवेट है तो यहाँ पे क्लिक नहीं होगा बेसिकली, राइट। तो मैंने अभी यहाँ पे होम पे क्लिक करना था तो मैंने पहले ये माउस पॉइंटर वाला ऑप्शन, दैट इज कर्सर वाला ऑप्शन ले लिया है। सो ये भी याद रखिए। उसके अलावा यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन इरेजर के बाद, दैट इज स्पॉटलाइट। मैं कुछ चीज़ें फोकस करना चाहता हूँ, स्पॉटलाइट ले लो और मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, लुक एट दैट, यहाँ पे क्लिक करूँगा, 4.8 रेटिंग, यहाँ पे क्लिक करूँगा, 2 million subscriber, look at that, right, 2 million learners. So इस तरह से आप इसे कर सकते हैं, फोकस भी कर सकते हैं। एंड इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे आपको बीच में व्हाइट बोर्ड ऐड करना है, तो भाई आपके रिकॉर्डिंग के दौरान आप व्हाइट बोर्ड ऐड करना चाहते हैं। मैं व्हाइट बोर्ड पे कुछ आपको पढ़ाना चाहता हूँ, जैसे मैं एक ज्योमेट्री का टीचर हूँ बेसिकली, यहाँ पे मैं कुछ ड्राइंग बनाना चाहता हूँ, ट्रायंगल है एंड ट्रायंगल में कुछ भी लिखना चाहता हूँ मैं यहाँ पे 250 वगैरह आप ऐसे लिख सकते हैं। फिलहाल, अ, माउस से इतना प्रॉपरली नहीं आएगा इसके लिए, तो मैंने बताया कि व्हाइट बोर्ड यहाँ पे ऐड होता है and you can literally clean white board and you can draw anything whatever you want on this whiteboard. Okay, so I'm going to remove the whiteboard by clicking on this option again. Whiteboard पे क्लिक कीजिए, रिमूव हो जाएगा। Not just that guys, here it is, you can see another option that is highlight cursor. ये भी यूजफुल है। कर्सर, मैं बहुत बार अपने वीडियो में कर्सर हाईलाइट करता हूँ, तो आप इस तरह से कर्सर को हाईलाइट कर सकती है। देखिए लुक एट दैट, जहाँ पे भी कर्सर जाएगा हाईलाइटर येलो है, अगर आप अलग कलर लेते हो तो अलग कलर से हाईलाइट होगा। अगेन मैं हाईलाइटर बंद कर देता हूँ और ये वाला ऑप्शन लेता हूँ मैग्नीफाई, ये भी काफ़ी यूजफुल है। कोई चीज़ है जो आपको वीडियो में दिखानी है मैग्नीफाई करके, जो छोटी सी दिख रही है, तो आप यहाँ पे ये वाला सर्कल ले लो या फिर स्क्वायर वाला ले लो, जो भी लेना चाहिए। आप वहाँ पे होम टैब पे लेके आ जाओ, देखो होम टैब कितना बड़ा दिखाई दे रहा है, right. Not just that guys, जैसे कि ये 16 ईयर्स बहुत छोटा दिखाई दे रहा है, वो कहाँ चला गया, 4.88 रेटिंग, लुक एट दैट, है ना, 2 मिलियन सब्सक्राइबर यहाँ पे आप देख सकते हैं, that is learner, 2 million learners. तो यहाँ पे इस तरह से आप इसे बेसिकली कर सकते हैं। और उसके साथ साथ कर्सर क्लिक इफेक्ट यहाँ पे दिया है, कर्सर क्लिक इफेक्ट पे मैं ऑन कर लेता हूँ भाई, चलो येलो ले लेता हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, देखिए येलो, ओहो इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग इफेक्ट, माउस के साथ ले लो, वहाँ पे यहाँ पे देखेंगे आप इस तरह से, राइट। जहाँ भी आप क्लिक करो बेसिकली कर्सर क्लिक इफेक्ट भी वहाँ पे आ जाते हैं। Okay, and I am going to clean this. और ये सारे ऑप्शंस तो है ही है, साथ में यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन मुझे लगता है बेसिकली, ये है डिलीट एंड री रिकॉर्ड। देखिए मैंने बहुत सारे रिकॉर्डर आज तक देखे जिसमें पॉज और स्टॉप का ऑप्शन तो होता ही है बेसिकली, लेकिन ये वाला एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, that is what delete and re record. Delete and re record मतलब क्या होता है, मैं इसे थोड़ा सा इस साइड ले लेता हूँ, इस टूल को आप ऐसा शिफ्ट भी कर सकते हैं, यहाँ पे इसके ऊपर माउस पॉइंटर में लगता हूँ। Delete and re record, what is delete and re record, मतलब अभी जो रिकॉर्डिंग चल रहा है आपको लगता है कि यार इसमें गड़बड़ हो गया, मैं इसे डिलीट करना चाहता हूँ और स्टार्टिंग से करना चाहता हूँ फिर से, तो ये बटन दबा दो, वो पुराना डिलीट हो जाएगा क्विकली और री रिकॉर्ड चालू हो जाएगा। हमें दूसरे रिकॉर्ड में स्टॉप करना पड़ता है, फिर री रिकॉर्ड करना पड़ता है, right, that is our problem. Retake करने के लिए बहुत मुश्किल होता है दूसरे रिकॉर्डिंग, लेकिन यहाँ पे ये काफ़ी यूजफुल इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, डिलीट एंड री रिकॉर्ड, कोई और एप्लीकेशन में नहीं मिलेगा, राइट। एंड ये सारे फीचर्स भी नहीं मिलेंगे। स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक करते पॉज और स्टॉप ऑप्शन है, मैं फिलहाल स्टॉप कर देता हूँ, और ये टूल बार नीचे तो आप इसे क्लोज कर सकते हैं, बाकी का चीज़ रिकॉर्डिंग हो जाएगा।
अगेन आपने दो मॉनिटर कनेक्ट करके रखे तो ये टूल बार अलग स्क्रीन पे लेके रख सकते हैं, तो वो टूल बार भी नहीं दिखाई देगा आपको, राइट। दो मॉनिटर अगर आपके कनेक्टेड है, दो डिस्प्ले, तो फिलहाल यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग पे मैं क्लिक कर देता हूँ and let's see guys now recording हो चुका है। That's it. Look at here, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा पूरा रिकॉर्डिंग हो चुका है। Let me play it and show it. मैं थोड़ा सा कर्सर आगे रख देता हूँ ताकि आगे की चीज़ें दिखाई दे। प्ले। नेक्स्ट यहाँ पे हाईलाइटर है, इससे सपोज मैं येलो कलर लेता हूँ एंड ये वाला ऑप्शन लेता हूँ और मुझे कुछ चीज़ें हाईलाइट करनी, जैसे मुझे यहाँ पे 16 ईयर्स एक्सपीरियंस वाला चीज़ है, ये वाला चीज़ हाईलाइट करना है। लुक एट here, या दैट्स इट.
ओके,
आपको दिखाई दे रहा है ये प्रॉपरली जो जो चीज़ें मैंने दिखाई थी वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं हाईलाइट हो चुकी है, राइट। कैसे हाईलाइट करना है। दूसरा एक और चीज़, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे पूछते हैं कि सर आपने अभी ये जूम कैसे किया, बीच में मैं जूम करता हूँ तो मैं कीबोर्ड के ऊपर एक शॉर्टकट की यूज़ करता हूँ, Windows plus, Windows plus, Windows minus, इस तरह से, राइट। ओके, ये शॉर्टकट की यूज़ करके जूम आप कर सकते हैं रिकॉर्डिंग के दौरान। ये बहुत बार पूछा गया सवाल है तो इसलिए जवाब इसमें दे दिया मैंने आपको। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि भाई ये रिकॉर्ड हो चुका है पूरा का पूरा with clear voice and all, सारी चीज़ें जो मैंने दिखाई थी वो हाईलाइटर वगैरह सब कुछ है। अब मैं यहाँ पे इसे क्या करना चाहता हूँ, एक्सपोर्ट एक्सप्रेस, राइट। यहाँ पे एक्सपोर्ट एक्सप्रेस है, री रिकॉर्ड करना है तो री रिकॉर्ड कर सकते हैं आप यहाँ से। एडवांस एडिटिंग है, एडिटिंग तो जो कि हम नेक्स्ट लेसन बनाने वाले, नेक्स्ट ट्यूटोरियल बनाने वाला हूँ मैं, जिसके अंदर मैं एडिटिंग बताने वाला हूँ, इस सॉफ्टवेयर की मदद से एडिटिंग कैसे कर सकते हैं, राइट। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और ये वीडियो अब तक पसंद आया तो लाइक कर दो ना यार। साथ ही मैं यहाँ पे शेयर बटन दिया है कि भाई ये वीडियो किसी के साथ आप शेयर करना चाहते हो तो शेयर कीजिए। बेसिकली इस वीडियो को आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप ज़रूर इसे भी शेयर कीजिए। फिलहाल एक्सपोर्ट एक्सप्रेस बटन पे क्लिक कर लेते हैं, इसे मैं मिनिमाइज कर लेता हूँ एक मिनट। यहाँ पे जो वेबसाइट है वो मिनिमाइज कर लेता हूँ और एक्सपोर्ट एक्सप्रेस बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। ये यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई इसका नाम क्या रखना है आपको, नाम जो भी रखना है आप रख सकते हैं, या डिफ़ॉल्ट नाम डेट और टाइम के हिसाब से आ रहा है तो वहाँ पे वैसे रहने देते हैं। एंड उसका बैकअप भी रखना चाहते हो तो रख सकते हैं, ये इस लोकेशन पे स्टोर होगा, नो प्रॉब्लम। एक्सपोर्ट एक्सप्रेस करते हैं क्योंकि लोकेशन एक्सपोर्ट होने के बाद तुरंत एक्सपोर्ट हो रहा है। ओपन फोल्डर भी ऑप्शन मिल रहा है जहाँ से आप इसे इस रिकॉर्डिंग को यहाँ पे प्ले करके भी देख सकते हैं। मैंने पहले भी रिकॉर्ड करा था, वो भी दिख रहा है यहाँ पे। सो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रिकॉर्डर है गाइज। एंड अभी मैं इसे क्लोज कर रहा हूँ। ये पहला फीचर मैंने आपको इसका दिखाया कि भाई ये पूरी की पूरी स्क्रीन रिकॉर्ड कैसे करता है। नॉट जस्ट दैट गाइज, अगर आप Virtual Avatar के साथ रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, so now you may ask कि what is virtual avatar sir, तो मैं आपको दिखाता हूँ। भाई अभी मैं मेरा वीडियो इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ, कोई कोई अवतार इस्तेमाल करना चाहता हूँ उसकी जगह, राइट, जो कार्टून टाइप रहे कुछ इस तरह से। तो ये दिखाई दे रहा है, मैं यहाँ पे आ चुका हूँ, राइट। अब यहाँ पे इस अवतार की खासियत ये होती है, ये थोड़ा सा अभी डी एस एल आर कैमरे के साथ कनेक्टेड इसलिए लैग करेगा, लेकिन मैं हाथ ऊपर करूँगा तो ये अवतार भी हाथ ऊपर करेगा। लुक एट देयर गाइस, थोड़ा सा स्लो चलेगा, लेकिन आप अगर इसको नॉर्मल अपना जो laptop का यूएसबी कैमरा है उसके साथ कनेक्ट करोगे तो ये प्रॉपर वर्क करेगा। And here it is options, avatar यहाँ पे आप चेंज भी कर सकते हैं। लुक एट देयर, यहाँ पे एक छोटा सा ऑप्शन दिया है जहाँ से आप अवतार चेंज कर सकते हैं, राइट। अवतार आपको चेंज करना है, स्क्रीन की रिकॉर्डिंग की साइज बदलनी है, यहाँ पे ऑप्शन दिया है। एंड फाइनली आप रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे नीचे अवतार आपको दिखाई देगा यहाँ पे, और रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। और जब भी आप जो भी बोल रहे हो बेसिकली आपका जो लिप्स का जो मूवमेंट है उसकी तरह वो ऑटोमेटिक ट्रैक करेगा एंड वैसे लिप्स मूवमेंट होगा, आपके हाथ का जो मूवमेंट है उसके हिसाब से वो मूवमेंट होगा। स्टॉप रिकॉर्डिंग। तो बेसिकली यहाँ पे ये इतना इंटरेक्टिव नहीं हो रहा है क्योंकि रीजन बिहाइंड इट मेरा डीएसएलआर कैमरा से थोड़ा सा लैग कर रहा है वो, but here it is, you can see एक अवतार, वर्चुअल अवतार आपका नीचे वीडियो में आ जाएगा। Okay, so, uh, you can export this video also, but I am going to close it right now. One more thing that I wanted to show you, one more thing नहीं, यहाँ पे दो तीन और चीज़ें बाकी, ये मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे और कुछ चीज़ें बाकी है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे Video Presenter ऑप्शन है। Video Presenter ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है उन लोगों के लिए जिनका मीटिंग्स रेगुलरली होता है, जो लोग पीपीटी के ऊपर मीटिंग्स कंडक्ट करना चाहते हैं, जिनको लाइव, अ, कंडक्ट करना है मीटिंग, जैसे यूट्यूब के ऊपर हो सकता है वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे जाकर आप देख सकते हैं लाइव भी कर सकते हैं, YouTube, Zoom meetings, Microsoft Teams के ऊपर आप डायरेक्टली यहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। अब ये कैसे चलेगा, ये जो बेसिकली Video Presenter ये कैसे काम करेगा आपके लिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा पूरा स्लाइड आ चुका है। इसमें आप अपनी स्लाइड भी ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे एक छोटा सा बटन दिया है प्लस, नीचे देखिए प्लस बटन है, प्लस बटन में ऐड पावर पॉइंट, यहाँ पे blank slide, media file, share desktop सब कुछ है। तो मैं ऐड पावर पॉइंट कर रहा हूँ यहाँ पे। पावर पॉइंट के बाद यहाँ पे कोई भी एक पावर पॉइंट का मेरा स्लाइड है जो कि अवेलेबल, मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। So you can see guys, आप जो पावर पॉइंट यहाँ पे लोगे उसमें जितनी भी स्लाइड है वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगी एंड वहाँ पे आप प्रेजेंट करने चालू हो जाओगे। आपका कैमरा भी वहाँ पे दिखाई देगा। Look at there, all slide select all कर देते सभी स्लाइड्स। वो पूछ रहा है कि सभी इंपोर्ट करना है तो सभी ले लो। और यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं सब आ गया। मैं पहली स्लाइड पे क्लिक करता हूँ, जो स्लाइड आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे यहाँ पे दिखाई देगा। Look at there, right? Okay, and now start recording button पे स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले कैमरा की जगह अगर आप कैमरा अलग तरीके से दिखाना है तो यहाँ पे देखिए कैमरा के जो ऑप्शन है यहाँ पे मिल रहा है। फ्रेम कौन सा रखना है, फ्रेम मैं सर्कल वाला रखना चाहता हूँ, या फिर नीचे देखो रिमूव बैकग्राउंड ऑप्शन भी दिया है, you can remove the background and literally you can put like this, यहाँ पे रख दो, राइट, इस तरह से। गॉट इट गाइज। इसको फ्लिप करना है मिरर के साथ, तो भाई यहाँ पे मिरर इस तरह मैं कैसे देख पा रहा हूँ, दिखाई दे रहा है आपको मिरर वगैरह। तो ये ऑप्शंस काफ़ी इंटरेस्टिंग है इसमें, and that you are do like है ना, यहाँ पे ड्रेसिंग भी है, फिल्टर भी है, सब आप यहाँ पे अप्लाई करके देख सकते हैं। फिल्टर में जाकर यहाँ पे अलग अलग कलर टोन्स वगैरह अप्लाई हो जाते हैं, डार्क मोड चाहिए वगैरह। Okay, you can check it out that one also. But यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग करते ही ये स्टार्ट हो जाएगा। बट अभी आपको लगता है कि यार ये वीडियो ऐसा नहीं है, मुझे बस मर्ज डिस्प्ले चाहिए, मर्ज डिस्प्ले आप ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए नीचे ऑप्शन आपके पास मर्ज डिस्प्ले के, सो ये दूसरा ऑप्शन है। यहाँ पे तीसरा फुल स्क्रीन, खाली कंटेंट दिखाई देगा और खाली कैमरा चाहिए तो कैमरा दिखाई देगा, राइट। तो इस तरह से ये चारों ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। Look at there guys, you can select any one from these options. Okay, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है। साथ में यहाँ पे कैमरे की जगह अवतार लेना है तो अवतार पे क्लिक कीजिए एंड अवतार भी यहाँ पे बदल सकते हैं। राइट साइड में आपको अवतार मिल रहे हैं, अवतार भी सिलेक्ट कर लो, लेकिन मैं यहाँ पे अवतार नहीं लेना चाहता हूँ, फिलहाल मैं कैमरा लेना चाहता हूँ तो मैं कैमरा रख देता हूँ। And here it is, finally recording start करना है हमें। चलो मिरर एक बार ऑफ कर देता हूँ और स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर देता हूँ मैं।
Three two one go. अब ये पीपीटी में मैं नेक्स्ट स्लाइड लेना चाहता हूँ, या डाउन एरो प्रेस करेंगे तो भी चलेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट जैसे आप डाउन एरो प्रेस करोगे यहाँ पे पीपीटी आती जाएगी। मैं कुछ प्रेजेंट कर रहा हूँ, ये ही इतना ही स्क्रीन जो प्रेजेंट वाला स्क्रीन है ना बेसिकली उतना ही स्क्रीन, ये वाला जो है ना यहाँ से यहाँ तक इतना ही स्क्रीन दिखाई देगा, राइट। तो ये प्रेजेंटर स्क्रीन है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, right. Look at there guys, look at there, okay. So ये आपको पता चला। मैं स्टॉप रिकॉर्डिंग यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ अभी। लेट्स सी, ये रिकॉर्डिंग बहुत क्विकली होता है, मतलब मैं आपसे बात करूँ तब तक ये रिकॉर्डिंग प्रीव्यू में भी आ जाता है, राइट, कुछ ही सेकंड्स के अंदर, काफ़ी फास्ट है ये। और यहाँ पे आप जाकर इसका रिकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। So this is what video presenter.
अब ये पीपीटी में मैं नेक्स्ट स्लाइड लेना चाहता हूँ, या डाउन एरो प्रेस करेंगे तो भी चलेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट जैसे आप डाउन एरो प्रेस करोगे यहाँ पे पीपीटी आती जाएगी। मैं कुछ प्रेजेंट कर रहा हूँ, ये ही।
ओके, यहाँ पे मैंने फुल स्क्रीन किया था इसे दिखाने के लिए कितना क्वालिटी वाला पीपीटी वगैरह सब कुछ रिकॉर्ड होता है। And that's it guys. Okay, I am going to close this one now and I am going to close this one. Okay, ये Video Presenter don't save करता हूँ। और Wondershare democreator में दोबारा आते हैं। यहाँ पे गेम रिकॉर्डर नेक्स्ट ऑप्शन है, जो भाई गेमर है उनके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। यहाँ पे आप डायरेक्टली गेम का स्क्रीन सिलेक्ट गेम, यहाँ पे गेम सिलेक्शन ऑप्शन होता है और बाकी सारे माइक वगैरह ऑन रखना है, कैमरा ऑन रखना है, ऑफ रखना है, सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ये कैमरा आप जितना छोटा रखना चाहते हैं वो भी यहाँ पे है, राइट। सेम रिकॉर्डर है, बस यहाँ पे आपको गेम सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन भी मिल जाता है। So you can use this option too. Next, schedule recording, which is also very interesting option that I told you about it. Schedule recording में हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं रिकॉर्ड टाइमर लगा दूंगा और मुझे चाहिए कि भाई मैं सपोज एग्जांपल ले लो, मेरा कोई इंपॉर्टेंट वेबिनार्स, लेक्चर, सेमिनार जो भी है, सेमिनार नहीं वेबिनार बेसिकली। सो यहाँ पे स्टार्ट टाइमिंग मैं रख दूंगा कि भाई शाम को सात बजे चालू होगा, नौ बजे खत्म होगा, तो स्टार्ट टाइमिंग स्टॉप टाइमिंग रख दूंगा। एंड यहाँ पे मैं रखूँगा भाई फुल स्क्रीन रिकॉर्ड होना चाहिए और यहाँ पे सेव सेटिंग्स करूँगा और कंप्यूटर चालू रखूँगा। और जब भी मैं कुछ दूसरा काम करते रहूँगा तब ये रिकॉर्ड होते रहेगा। That is also interesting, right. Start होगा ऑटोमेटिक, स्टॉप होगा ऑटोमेटिक, राइट गाइस। तो ये एक स्केड्यूल रिकॉर्डिंग जो कि फीचर आपको मिलता नहीं कोई भी सॉफ्टवेयर में, आप जो स्क्रीन रिकॉर्डर देखोगे तो ये एक इंटरेस्टिंग फीचर इसके अंदर है। तो अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए इस वीडियो एडिटर की democreator, Wondershare democreator download कीजिए और यूज़ करके मुझे बता दीजिए कमेंट सेक्शन में कैसा लगा ये सॉफ्टवेयर। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। Bye bye.